आग्रा सेब बड़ी खबार थाने में पकल कर आया चोर निकला कोरोना पॉजिटिव पुलिस महकमे में हलकाम आग्रा में लगातार कोरोना पॉजिटिव के केसों में बढ़ोत्री हो रही है दिन प्रति दिन कोरोना पॉजिटिव केस में हो रही बढ़ोत्री ने ताज नगरी आगरा को उत्तर प्रदेश में नमबर वन पर पहुचा दिया है मगर कोरोना पॉजिटिव केस को लेकर एक ऐसा मामला सामनी आया है जिससे पुलिस महकमे में हलकंप मचा दिया है दरसल यह मामला हरी परवत थाना छेतर की वजीर पूरा इलाके का है बताया जा रहा है कि हरी परवत थाना छेतर की वजीर पूरा इलाके में दो दिन पूर्व हरी परवत पुलिस ने सेटर तोड़ते वक्त एक चोर को पकड़ा था इस चोर का नाम दानिश है थाना हरी परव पुलिस चोर को लेकर थाने हरी परवत पहुंची और उसे हवालात में बंद कर दिया गया। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के मताबिक जिस वक्त चोर को घंटों तक थाने में रखा गया। उस वक्त चोर को सरदी जुखाम और खांसी की शिकायत थी। जिसको लेकर पुलिस विभाग में हलकंप मच गया और ततकाल चोर की सैंपिलिंग कराई गई तो चोर कोरोना पॉजिटिव निकला चोर की कोरोना पॉजिटिव रिपोर्ट आने के बाद खाकी महकमे में हलकंप मचा हुआ है इस मामले को पुलिस के अन्य अधिकारियों ने संग्यान लिया है और कहा जा रहा है कि जल्द ही पुलिस अफसर थाना हरी परवत के सभी पुलिस कर्मियों का सैंप्लिंग करा सकती हैं जिससे यह सामने आ सके कि हरी परवत थाने पर पकड़ा गया कोरोना पॉजिटिव चोर ने कहीं अन्य पुलिस कर्मियों को तो संक्रमित ना कर दिया हो ताज नगरी आगरा में इससे पूर्व अगर कोरोना पॉजिटिव केस की बात करें तो इससे पहले भी हरी परवत थाना छेत्र में एक सबजी बेचने वाली सबजी उख्रेता ने कई लोगों को संक्रमित किया था आनंद कुमार सिंके रिपाउट